हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं विनोद और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल poultry zone. दोस्तों, आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर बात करेंगे और जो महत्वपूर्ण टॉपिक ये है कि कैसे हम EC पोल्ट्री farming का ऑपरेशन सस्ता किया जाए। दोस्तों, अभी तक हमने जितनी भी बातें की, हमने बातें की कि कैसे हम निप्पल ड्रिंकर सिस्टम लगाएं, कैसे हम जो है सस्ता EC पोल्ट्री फार्म बनाएं, कैसे फाल सीलिंग करें, कैसे हम जो है दाने की लाइन को सस्ता करें। किंतु दोस्तों, हमारे सामने एक और जो महत्वपूर्ण जो चुनौती है, जो कि पोल्ट्री फार्म के हमने हमारे इक्विपमेंट से संबंधित ही है और पोल्ट्री फार्म के परफॉर्मेंस से संबंधित है कि पोल्ट्री फार्म जो है हमारा किस प्रकार से परफॉर्मेंस करेगा, EC पोल्ट्री फार्म किस प्रकार से परफॉर्मेंस करेगा। दोस्तों, यह बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, उसके ऊपर हम थोड़ा बातचीत करेंगे। दोस्तों, यह इस टॉपिक का महत्व हम ये मतलब यहाँ से समझ सकते हैं कि कैसे हमें पोल्ट्री फार्म से इस EC पोल्ट्री फार्म से हमें नुकसान होगा या फिर फायदा होगा, और फायदा होगा तो कैसे होगा, कितना होगा, ये सब चीजें हम जो है इस पे बातचीत करेंगे। दोस्तों, यह जो है मुख्य जो संबंध है इसका इलेक्ट्रिसिटी supply से। अब हमने देखा है कि पूरे भारत में एक समान जो है यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिसिटी supply का जो है अरेंजमेंट नहीं है। हमने जैसे हम मैं एमपी के इंदौर क्षेत्र से बिलोंग करता हूं और यहाँ पे करीब 2014 से ही अगर हम देखें तो इलेक्ट्रिसिटी का जो है 24 घंटे हमें जो है मिलती है, और मेरे ख्याल से बाय चांस ही एक 10 से 15 मिनट या एक घंटे के लिए बाय अगर वो इलेक्ट्रिकल फॉल्ट होगा या और कोई होगा तो 2-3 घंटे के लिए बाय चांस आती, मतलब जाती ही नहीं है। हम ये बोल सकते हैं कि 24 घंटे हमें इलेक्ट्रिकल supply अवेलेबल है। किंतु दोस्तों जो है मैंने जब से मतलब देखा है कि EC farming के बारे में जब से हम बातचीत करें तब से भारत के लगभग हर एक राज्य के आदमी जो है फार्मर भाइयों से मेरी बातचीत हुई है और हर जगह जो है इलेक्ट्रिसिटी जैसे कि यूपी बिहार खासतौर पे जो है वहां पे दस से बारह घंटे या चौदह घंटे या सोलह घंटे अगर इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल है। मैक्सिमम अगर हम देखें तो अठारह घंटे या उन्नीस घंटे इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल है। ये मैं यूपी बिहार की बात कर रहा हूँ, वैसे दूसरे क्षेत्र में भी ज्यादा हो सकता है इलेक्ट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन जो है कम ज्यादा हो सकता है। किंतु दोस्तों, अब इलेक्ट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन कम ज्यादा है, सोलह सत्रह घंटे अठारह घंटे है, उससे मतलब ये नहीं है, किंतु इलेक्ट्रिकल ब्रेकडाउन तो होता ही है। अब वो इलेक्ट्रिकल ब्रेकडाउन तो हॉस्पिटल में भी होता है, पेट्रोल पंप पे भी होता है और बड़ी बड़े शहरों में भी होता है। वो चाहे टोक्यो क्यों नहीं हो, चाहे अमेरिका का न्यूयॉर्क शहर क्यों नहीं हो, चाहे अपने इंडिया का मुंबई शहर क्यों नहीं हो, इलेक्ट्रिकल जो है ब्रेकडाउन वो होता है। चाइना का चाहे बीजिंग शहर क्यों नहीं हो, ये ये तो होता है। तो दोस्तों, अब जो इलेक्ट्रिकल ब्रेकडाउन जो होगा तो उस कंडीशन में हमें कैसे हमारे पोल्ट्री फार्म को रन करना है, कैसे चलाना है, अब चलाने का तरीका कैसा है, किंतु उसके साथ में इकोनॉमिक तरीके से हम कैसे चलाएं, ये हमारे लिए महत्वपूर्ण बात है बात है। तो दोस्तों, अब हम जब ने हमने देखा कि EC पोल्ट्री farming में हम करते हैं तो सारे खर्चों में एक महत्वपूर्ण खर्चा हम ये भी जोड़ते हैं कि कैसे हम जो है जनरेटर सस्ता किया जाए, क्योंकि भाई जनरेटर का भी खर्चा हमें जो है EC पोल्ट्री farming में ये एक करीब करीब एक चौथाई हिस्सा जो है मान सकते हैं, एक तो ट्रांसफार्मर लगाना और दूसरा जनरेटर लगाना, मतलब ये EC पोल्ट्री farming का एक बहुत ही महत्वपूर्ण खर्चा हो गया। अब दोस्तों आप ये देखें कि अब अब चाहे हम तीन हजार बर्ड के लिए farming कर रहे हों, चाहे हम तीस हजार बर्ड के लिए farming कर रहे हों, या चाहे हम पांच हजार बर्ड के लिए farming कर रहे हो, दोस्तों सभी में हमें लगने वाले जो खर्चों इक्विपमेंट सेम है, बस ये कि सबकी क्वांटिटी कम ज्यादा हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों होता क्या है कि अब हम चाहे जनरेटर हम चाहे पांच केवीए का खरीदें, चाहे जनरेटर हम पच्चीस केवीए का खरीदें, उनमें लगने वाले लगभग खर्चे भी समान हैं। अब जैसे मान लो हम पांच केवीए का जनरेटर खरीदेंगे वो डेढ़ लाख आएगा, पच्चीस का खरीदेंगे तीन लाख रुपए का आएगा। किंतु दोस्तों अब तीन हजार बर्ड के लिए डेढ़ लाख रुपए का भी जनरेटर खरीदना वो थोड़ा सा इकोनॉमिक नहीं हो रहा, क्योंकि एक लगभग वो जो है थर्टी परसेंट खर्चा पूरे फार्म का वो जनरेटर ही लेके चले गया। अब दोस्तों अब हर अब जनरेटर के साथ में भी दो दो घटनाएं हो रही है। एक तो घटना ये हो रही कि ऑटोमेटिक जनरेटर नहीं मिल पा रहा, ऑटोमेटिक जनरेटर के ऊपर जा रहे हैं तो कम से कम तीस से चालीस हजार रुपये उसका एक्स्ट्रा लग रहा है। मतलब कि आप पांच केवीए का भी अगर ऑटोमेटिक लेने जाएंगे तो आ, मेरे ख्याल से वो भी महंगा पड़ेगा। आप दस केवीए का जाएंगे तो उसमें भी तीस चालीस पचास हजार रुपये एक्स्ट्रा लग रहा है। कहने का सिर्फ इतना सा तात्पर्य यह है कि अब हमें EC पोल्ट्री farming के लिए हर एक आदमी आ, मेरे जैसा नहीं कर सकता। जैसे मैं मैं जब भी जब से EC farming की, अब मेरे पास में भी बजट की समस्या थी ही, स्वाभाविक सी बात है। तो अब अब जैसे रात में लाइट चली जाए तो हमें कैसे पता चलेगा, क्योंकि हम तो घर सो रहे हैं या फिर हम दूसरी जगह पे सो रहे हैं। तो दोस्तों मैंने फार्म के अंदर ही सोना शुरू कर दिया। अब लाइट जाए तो गर्मी हो तो मुझे पता चल जाए, मैं जाके वो जनरेटर चालू कर दूं। क्योंकि दोस्तों अब ये ये एक मैंने मेरे अंदर पोल्ट्री farming का जुनून है तो मैंने वो किया। किंतु दोस्तों एक ये प्रैक्टिकली करना ये भी एक गलत है और मुश्किल भी है। हर एक आदमी इस प्रकार से प्रैक्टिकली करना बहुत मुश्किल है, सबसे बड़ी बात तो यही है। तो दोस्तों अब ऐसा हम क्या करें कि सांप भी मर जाए लाठी भी नहीं टूटे टूटे मतलब हम हमारी EC farming भी हो जाए, सस्ती भी हो जाए और हमें कोई रिस्क भी नहीं हो। तो दोस्तों उसके लिए मैं बहुत ही अल्टरनेट जुगाड़ जो है, इसको जुगाड़, अब पहली बात मैं थोड़ा सा आ, मैं इस चैनल के माध्यम से मैं एक और चीज बताना चाहूंगा। मुझे जिस भी कंपनियां जो मुझे जानती है और हमारे लोकल की भी है, बाहर की भी कंपनियां, मतलब सभी कंपनियों ने मुझे एक ही शब्द मतलब मेरे नाम के पीछे जोड़ दिया कि जुगाड़। मतलब बहुत सारे जैसे कि मेरे से बात करने के बाद में, जैसे मेरा चैनल देखने के बाद में कोई कंपनी से जाके बात करते हैं कि सर मतलब वहां पे तो इतना बता रहे हैं, तो वो बोलते हैं जुगाड़, वो तो जुगाड़ का काम है, वो जुगाड़ का काम है। तो दोस्तों जुगाड़ का मतलब शायद आ, मतलब हमने हमारे इंडिया का तो बहुत बड़ा और बहुत अच्छा शब्द है जुगाड़, किंतु दोस्तों इसका, इसका वास्तविकता में किया गया प्रयास। जुगाड़ को हम क्या बोलेंगे कि आदमी के पास में साधन अवेलेबल नहीं है, किंतु उसने कोशिश की। हमको जुगाड़ को हम जो है दूसरा शब्द अगर हम बोलें तो उसको हम कोशिश बोल सकते हैं या फिर किया गया प्रयास हम बोल सकते हैं, क्योंकि जुगाड़ का मतलब बेसिक प्रिंसिपल यही है कि आदमी के पास अगर मान लो साधन नहीं है किंतु वो कुछ ना कुछ जुगाड़ जमा लेता है, तो मतलब किया गया प्रयास ही हुआ, तो मतलब हमने जो है या फिर किया गया इनोवेशन हम बोल सकते हैं इसको। हम जुगाड़, इसको जुगाड़ एक देसी देसी शब्द हो गया, किंतु अगर हम इसको मतलब ये हुआ कि किया गया प्रयास या फिर किया गया इनोवेशन। तो दोस्तों ये मान के चलिए हमने एक इनोवेशन किया है EC पोल्ट्री farming को सस्ते के साथ में अब इकोनॉमिक कैसे रन किया जाए, हमने जो किया सब सस्ता कैसे किया जाए, अब हम बात करेंगे इकोनॉमिक रन कैसे किया जाए। अब दोस्तों इसके इसके साथ में मैं एक और चीज बता देना चाहूँ, मेरे थोड़े वीडियो लंबे हो जाते हैं तो इसके कारण जो है इसके कारण जो है मुझे पार्ट पार्ट में जो है ये करना पड़ता है। तो आप जो है इसको गलत मत समझिए कि मतलब मैं आधी अधूरी जानकारी देता हूं, मैं आधी अधूरी नहीं, मैं पूरी जानकारी देता हूं, किंतु वीडियो लंबा होने के कारण थोड़ा सा एडिट करना और ये ये सब करना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो जाता है। इसके कारण जो है मैं आ, वीडियो को जो है पार्ट पार्ट में डाल देता हूं। तो जब भी आपको लगे तो आप जो है मैं आप वीडियो के इसमें पार्ट वन पार्ट टू डाल दिया करूंगा, ताकि आदमी को समझ में आ जाए कि ये मेरा ये उस वीडियो का पार्ट वन है और ये उस वीडियो का पार्ट टू है। ठीक है दोस्तों, अब हम चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आ, मतलब हमने जो तरीका निकाला है EC पोल्ट्री farming को सस्ता रन करने का, तो वो थोड़ा हम देखते हैं। इससे पहले मैंने कई वीडियो में बनाए हैं और मैंने जो वीडियो में बनाया है कि कैसे हम जो है जनरेटर के एब्सेंस में हम जो है inverter का प्रयोग कर सकते हैं, कैसे हम inverter से चला सकते हैं। अब दोस्तों अब हम थोड़ा सा देखते हैं कि EC पोल्ट्री फार्म को इलेक्ट्रिकल ब्रेकडाउन की कंडीशन में दो प्रकार से चलाया जा सकता है। हम जो है हमारे पास जो चलाने का जो तरीका है जनरेटर, और दूसरा हमने जो तरीका निकाला है वो है हमारा inverter। जनरेटर जो है ये भी जो ऑटोमेटिक आता है, और दोस्तों ये कैसे ये कैसे इंजन, इसमें जो दो पार्ट आते हैं इंजन प्लस डायनेमो। दोस्तों इसमें भी दो पार्ट आते हैं, एक तो खुद आ गया inverter जो एसी को डीसी में करेगा और डीसी को फिर एसी में करेगा। ये आ गया inverter, inverter के साथ में आएगी inverter और inverter के साथ में आएगी battery. दोस्तों मतलब कि जनरेटर में हमें इलेक्ट्रिकल ब्रेकडाउन की कंडीशन में बिजली की supply कौन देगा हमें, इंजन, इंजन के साथ में कपल कौन रहेगा, डायनेमो। मतलब ये दो चीज, ये जो डायनेमो कुल मिला के जनरेटर हमें जो इलेक्ट्रिकल supply देगा। तो जब हम अगर जनरेटर नहीं लगाते हैं तो अगर हम inverter लगाते हैं तो दोस्तों उस कंडीशन में हमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी कौन देगा supply करने के लिए, वो देगा हमें battery देगी। अब दोस्तों अब हम पहले ये देखें कि क्या battery का परफॉर्मेंस हमारे पंखे के आ, को जैसे हम जनरेटर से या फिर जो हमारी इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिसिटी जो है वैसा का वैसा ही जो परफॉर्मेंस वो दे पाएगी, तो वो हमारे लिए सोचना और हमारे लिए बात करना बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। दोस्तों अब मैंने जब मतलब एनालाइज किया कि क्या यह संभव है, हम ये ना हम ये चाहते हैं कि जब इलेक्ट्रिकल ब्रेकडाउन हो, चाहे एक घंटे के लिए, चाहे दो घंटे के लिए, चाहे कितने भी घंटे के लिए ब्रेकडाउन हो, तो उस कंडीशन में जब भी इलेक्ट्रिक जो battery से हम जो एनर्जी ले तो हमारे पंखे और कूलिंग पैड या फिर हमारे लगने वाले इक्विपमेंट की जो है परफॉर्मेंस के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं गिरना चाहिए। तो दोस्तों अब इसका अनुमान हम कैसे लगाएं, क्योंकि अब यह भी संभव नहीं है कि हम जो है अब पांच केवी का पहले inverter खरीद लें, उसके बाद में फिर उस पर battery खरीदें, उसके बाद में उस पंखों को चला के देखें। वो थोड़ा सा हमारे लिए मतलब बात करना या फिर मतलब खरीदना और ये सब चीजें महँगी हो जाएगी, क्योंकि अगर मान लो नहीं चला तो वो हमारे लिए एक सोचना, सोचने वाला विषय है। तो दोस्तों इसके लिए अब हमें यह भी सोचना पड़ेगा कि battery से काम कौन से कौन से हो रहे हैं। battery चलित जो वाहन है battery के द्वारा जो भी ड्राइव हो रहे हैं उनके द्वारा जो है काम कौन से कौन से हो रहे हैं। तो दोस्तों उसके लिए मैंने देखा कि अब इलेक्ट्रिकल टू व्हीलर तो आ गए हैं, किंतु इलेक्ट्रिकल फोर व्हीलर भी आ गए, जैसे कि टाटा नेक्सॉन की आ गई, टाटा टिगोर की आ गई, टाटा टियागो आ गई। तो दोस्तों ये भी गाड़ियाँ जो है इनको भी तो कुछ ना कुछ मेहनत लगती होगी ना। हमें तो जैसे मान लो डेढ़ एचपी की मतलब डेढ़ घोड़े को चलाना है, डेढ़ एचपी की मोटर मतलब दो डेढ़ घोड़े को चलाना है। तो दोस्तों मोटरों को तो करीब पांच पांच सात सात घोड़ों को एक साथ चलाना होता है, क्योंकि उसमें उसके इंजन और उसका भारी इतना होता है कि दस दस घोड़ों बीस बीस घोड़ों के आसपास उनको चलाना होता है। उस, उसके साथ में इलेक्ट्रिकल जो है बसें आ गई तो बसों को तो करीब करीब उसमें तो सौ सौ दो दो तीन तीन सौ एचपी का इंजन लगता है, इंजन लगता है। तो दोस्तों अब दो सौ तीन सौ एचपी का इंजन को अगर मान लो वही बस उतनी स्पीड से रन कर रही है तो और उसी परफॉर्मेंस के साथ में अगर रन कर रही है तो इसका मतलब ये हुआ कि battery से हम जो है डेढ़ एचपी की मोटर को चला सकते हैं। मतलब ये सब बता, बातें बताने का मेरा उद्देश्य एक, अब ये, ये नहीं है कि आप जो है पचास हजार रुपए खर्च करो, inverter लेके आओ, चार बैटरियां लेके आओ, उसके बाद में जो है एग्जॉस्ट फैन की मोटर को चला के देखें। दोस्तों ऐसा नहीं है, मतलब हम कुछ चीजें एग्जाम्पल से भी हम जो है समझ सकते हैं। तो मैंने जो एग्जाम्पल बताया कि हम बसें आजकल जो इलेक्ट्रिकल जो बसें बैटरियां हैं, अब तो बैटरियां भी पच्चीस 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 साल के लाइफ के लिए आने लगी, जो लिथियम आयन वाली जो बैटरियां हैं, पहले जो है ड्राई सेल वाली बैटरियां आती थी, अब जो लिथियम आयन वाली बैटरियां जो हमारे इंडिया में मैन्युफैक्चर अभी तक तो नहीं हो रही, किंतु अब होने लग जाएगी दो हज़ार तेईस चौबीस में हमारे इंडिया में मैन्युफैक्चर होने लग जाएगी। तो दोस्तों वो बैटरियां सस्ती हो जाएगी। तो अभी जो लिथियम आयन की जो बैटरी आ रही है वो करीब पच्चीस साल वारंटी की आ रही है, किंतु एक ही battery की कीमत एक लाख रुपए आ रही है। तो वो भी एक कॉम्प्लिकेटेड विषय है। तो हम थोड़ा सा battery के ऊपर देख रहे हैं कि battery की पावर कितनी आती है। दोस्तों battery की पावर जो है जस्ट लाइक हमारा जो जनरेटर जो काम करता है वो हमारा inverter भी काम करता है। ये जनरेटर जो है इसमें भी एक टाइमर डला, डला हुआ होता है कि मान लीजिए पांच सेकंड बाद या दस सेकंड बाद जो है ये जनरेटर चालू होगा। किंतु दोस्तों अगर इस प्रकार के अगर हम ऑटोमेटिक अगर सेटिंग वाला अगर जनरेटर लेते हैं तो ये बहुत महँगा होता है। अगर हम इसकी तुलना में अगर inverter ले लें, मान लीजिए कि हम भी क्या करते हैं कि जब भी हम जनरेटर से अगर इलेक्ट्रिकल लोड डालते हैं तो हम, हम कितना परसेंट काउंट करते हैं, एट्टी परसेंट हम जनरेटर में भी काउंट करते हैं, तो हम inverter में भी हम करते हैं एट्टी परसेंट। मतलब कि अगर हमने इसको जो है दस केवीए का हमारा जनरेटर है तो हम जो है उस पर आठ केवीए का ही लोड काउंट करेंगे या डालेंगे। तो वैसा का वैसा ही जो है हमारा अगर दस किलोवाट का अगर inverter है तो हम उस पर जो है दस किलोवाट का है तो हम उसको जो है आठ किलोवाट ही लोड डालेंगे, लोड डाल पाएँगे। क्योंकि दोस्तों दुनिया में ऐसी कोई मशीन बनी ही नहीं है प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकली तौर पे मैं अगर बात कर रहा हूं तो दुनिया में ऐसी कोई मशीन ही नहीं बनी है जो कि जितनी हम एनर्जी दे रहे हैं उतनी एनर्जी को जो है हमें आउटपुट में दे दे। वो अस्सी परसेंट या सत्तर परसेंट ही जो है आउटपुट में देता है। तो दोस्तों इसके कारण जितनी भी चाहे हम जनरेटर हो चाहे हम inverter हुआ, दोनों पे हम जो है अस्सी परसेंट ही रिजल्ट ले सकते हैं। अब दोस्तों अब मतलब मेरे जो सब ये सब चीजें कहने का सिर्फ एक ही उद्देश्य है, जैसे कि मैं थोड़ा सा बताऊँगा कि मान लीजिए दस हजार बर्ड की अगर हम फार्मिंग कर रहे हैं तो दोस्तों यहाँ के लिए जो है हमें अगर एक जनरेटर भी अगर हम खरीद रहे हैं तो हमें पूरा था, किंतु हम जब तीन हजार, चार हजार, पांच हजार की जब फार्मिंग करते हैं तो उस कंडीशन में जनरेटर थोड़ा सा खरीदना इकोनॉमिक नहीं होता। किंतु दोस्तों फिर भी अगर हम देखें कि हम सिंपल सा अगर हम जनरेटर को पूरी तरीके से शिफ्ट कर दें और हम पूरी तरीके से शिफ्ट होकर इन्वर्टर पे आ जाएं तो दोस्तों हमारे जो है किस प्रकार से बेनिफिट होगा, तो हम थोड़ा सा देखें कि दोस्तों पहले हमें सोचना पड़ेगा कि हम जो है जनरेटर के से जो है हमें इलेक्ट्रिकल वाहनों की जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि इसके पहले तो हम जो है।